नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar, incredible IAS academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। ये वीडियो आपकी लाइफ का सबसे बेस्ट वीडियो होने वाला है। तब जब आप यूपीएससी या पीसीएस को क्रैक करने के लिए पूरे दिल दिमाग से एकदम तैयार हैं कि बस करना है, और ऐसे कंडीशन में एक इंपॉर्टेंट बुक है जो कि हर स्टूडेंट को पढ़ना पड़ता है, और वो है घटना चक्र का। जो भी स्टूडेंट है सबके टेबल पे, सबके आलमीरा में ये बुक कहीं ना कहीं एडिशन हो सकता है पुराना हो, लेकिन ये बुक रखा पड़ा हुआ है, ये मैं भी जानता हूं। लेकिन कुछ सवाल है जिसके जवाब मैं ढूंढा हूं, लेकिन जानना चाहता हूं कि आपको पता है या नहीं है। हर कोई आपको कहता है एक काम करो, घटना चक्र को पढ़ो, घटना चक्र के बिना आप समझ नहीं पाओगे, घटना चक्र के बिना पास नहीं कर पाओगे, ये नहीं करोगे, वो नहीं करोगे, एक्स वाई जेड न जाने हजारों बातें कर रहा हूं। क्या कोई कभी जिंदगी में आके आपको ये बोला कि घटना चक्र पढ़ा कैसे जाए? कमेंट बॉक्स में मुझे जवाब दीजिए। अगर वो बोला हां तो कैसे बोला है, जरा बताइए इनक्रेडिबल परिवार को, ताकि सारे लोग जान सकें कि कौन है जो कैसे आपको बोला। मैं तो बताऊंगा, इस वीडियो को शुरू से अंत तक जब देखिएगा तो सारी चीज दूध का दूध पानी का पानी कर दूंगा, आप घबराइए नहीं। लेकिन कभी किसी ने बताया? ये तो वही हसर हुआ ना जो बचपन से लेके जवानी तक, बेटा पढ़ो, बेटा पढ़ो, बेटा पढ़ो, बेटा पढ़ो, पढ़ो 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 पढ़ो, यार कभी कोई तो बताओ कैसे पढ़ा जाए, कोई नहीं बता पाया। और जब तक समझ आई कि कैसे पढ़ा जाए तब तक उम्र ही निकल गई। रिजल्ट अनसक्सेस, जिंदगी बेकार, ताने भरमार। चलिए खैर कोई बात नहीं है, मैं आया हूं, मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले यह बताइए कि क्या है घटना चक्र, इसको समझिए, एक एक रूट्स को समझिए, क्या और क्यों। जिस दिन जिंदगी में लगाना सीख गए ना, उस दिन आपको कोई नहीं हरा सकता। मैं दिल से बता रहा हूं, आप मेरी बात को समझिए। अगर आप हम पे बिलीव करते हैं तो हम आपको डूबने नहीं देंगे तब तक जब तक आप डूबने के लिए चाहेंगे नहीं। ये आप यकीन हम पे कर सकते हैं। हम आपका रिस्क लेने के लिए तैयार हैं, हम आपको पास करवाने के लिए तैयार हैं, लेकिन जैसे कहेंगे वैसे चलिएगा। तब अगर मैं आपसे पूछूं क्या है घटनाचक्र, तो सीधा सा एक लाइन में आंसर आएगा, और है भी सही कि यूपीएससी और पीसीएस में के प्री में पूर्व में जो पूछे गए, यानी विगत वर्षों में जो पूछे गए प्रश्नों हैं, उसका एक संग्रह है। बस यही है घटनाचक्र, और कुछ भी नहीं है। और तो कुछ भी इसमें नहीं कर सकते हैं, इसका कोई डेफिनेशन भी नहीं कर सकते हैं, जो डिस्प्ले हो रहा है स्क्रीन पे फिगर, और यही सच है।
अगर मैं आपसे पूछूं कि क्यों पढ़ते हो घटना चक्र जी, तो आपका उत्तर क्या होगा? आज के डेट में जो लोग पढ़ रहे हैं जरा उनका उत्तर आप भी सुन लीजिए अगर आप नए हो तो। क्या कहा सुजीत सर, सीनियर बताए थे कि बिना घटना चक्र के तुम पास नहीं कर पाओगे। देखो मैं दो बार मेंस लिख चुका हूं, मैं तीन बार लिख चुका हूं, मैं चार बार लिख चुका हूं। अच्छी बात है सर। एक टॉपर आए थे, टॉपर भी बता रहे थे कि घटना चक्र को पढ़ना बहुत जरूरी है। जिस संस्था में पढ़ते उस सर, संस्था में सर बोल रहे हैं, रिश्तेदार की बेटी जो है अभी वीडियो बनी है वो भी बोल रही थी कि ये पढ़ना ही पड़ेगा। आजकल इतना ही नहीं, आजकल तो दुकानदार तक बोलता भाई घटना चक्र ले लीजिए। दुकानदार भी कम थोड़ी है टीचर से, IAS टीचर से कम अपने आप को नहीं आंकता है, सच्ची बता रहा हूं, अपने आप को उससे तो कम आंकता ही नहीं। बस जिसकी जो दुकान है वो चल गई हो तो जरा उससे जाकर खड़ा होइए, कटरा में होइए खड़ा, मुखर्जी नगर में होइए, पटना में होइए जाकर खड़ा, देखिए दुकानदार की औकात टीचर से कम ना हो। ये तो वही हंस रहा है कि डीएम से ज्यादा पावर जो है डीएम के जो ड्राइवर है उसकी होती है। सेम कंडीशन यही कहानी है। खैर ये सब जो है इसके बिना और थोड़ा सा एग्जाम्पल आगे बढ़ाऊं तो आजकल सब ले रहे हैं सुजीत सर, तो हम भी ले लिए घटना चक्र। अरे वाह बड़ी प्यारी हो। और थोड़ा आगे, इसके बिना पास करना इम्पॉसिबल है सब लोग बोलते हैं, तो मैं भी सोचा कि चलो ले लेता हूं, बहुत बढ़िया बात है। और थोड़ा सा आगे निकलिए, जब ये थोड़ा सा मतलब क्या है, हर इंसान जो आंसर देता उसका थोड़ा सा डेमो आपको दिखा रहा हूं। इससे प्रश्न लड़ते हैं इसलिए मैं इसको खरीद रही हूं, बड़ी अच्छी बात है। अब एक मिनट जिंदगी को रोको, एक मिनट, और खुद से सोचो, आज तक किसी ने आपको बताया कि घटना चक्र पढ़ने का सही रास्ता क्या है? क्या घटना चक्र में कहीं पे एक पेज में भी लिखा हुआ है कि इसे पढ़ा कैसे जाए? दुनिया का हर चीज लेते हो, दवा से लेके एवरीथिंग, आपको सबका पता होता दवा है, इसके क्या काउज है, जिसके क्या इफेक्ट है, एवरीथिंग सब कुछ लिखा होता। क्या घटना चक्र पे है लिखा हुआ? क्या आपको किसी ने बताया? ऊपर ऊपर सब बताते हुए निकल गए, कोई रूट्स तक नहीं गया। और यही वजह हुआ कि आज तक आपको घटनाचक्र पढ़ने ही नहीं आया। कर भी है लेकिन दिल की बात है। और आज तक यह हस्र हो गया है कि घटना चक्र आप पढ़ भी लिए होंगे, लाल कलम, पीला कलम, हरा कलम मार लिए होंगे, लेकिन फिर भी अगर मैं क्वेश्चन आपसे पूछूंगा तो गारंटी के साथ कह सकता हूं आपको फंसा दूंगा। तो फिर पढ़े ही क्यों? अगर आप फंसी रहे हैं तो क्या पढ़े आप? दो साल तीन साल पंचवर्षीय योजना तक गुजार चुके हैं प्रयागराज, मुखर्जी नगर और पटना में, किए क्या? कभी जिंदगी से पूछने की कोशिश किए? इसलिए आज अभी इस वक्त इस भ्रम से बाहर निकलो। सक्सेस तुम्हारे दरवाजे पे हर दिन दस्तक दे रही है। अगर एक दिन लौट के चली गई तो जिंदगी भर तुमको खुद पे पछताना पड़ जाएगा। तुम भागते रहोगे सक्सेस के पीछे, और सक्सेस इतनी तेजी से भागेगी ना कि समय की रफ्तार भी उसके सामने छोटी पड़ जाएगी और तुम कभी पकड़ नहीं पाओगे। कर भी है लेकिन दिल की बात है।
अब इसे कैसे पढ़ना चाहिए वो मैं आपको बता रहा हूं। अगर इसको पकड़ लिए ना तो जिंदगी में लिख के रख लीजिए, आपका प्रीलिम्स इस दुनिया में कोई अगर काट के दिखा देना तो आप हमसे मिल लीजिए, ओपन चैलेंज देता हूं। लेकिन ऐसे पढ़िएगा तब, और उसके बाद घटना चक्र एक एक क्वेश्चन रटने की जरूरत नहीं, समझने की जरूरत नहीं, सब दिमाग में रहेगा। सबसे पहले जिस टॉपिक को पढ़ने वाले हैं उसके उस बुक में उस टॉपिक को उठा के पढ़ लीजिए अच्छे तरीके से। बात को पकड़िए, जिस टॉपिक को आप घटना चक्र में पढ़ने वाले हैं तो उससे पहले बुक में जाके कोई भी बुक, ऑथेंटिक बुक जो हम लोग आपको बता चुके हैं, उससे जो है वो चैप्टर पढ़ लीजिए। मान लीजिए कि वैदिक सभ्यता पढ़ते हैं, चलिए एग्जाम्पल ले लेते हैं, वैदिक सभ्यता हिस्ट्री है तो हिस्ट्री ही लेते हैं। वैदिक सभ्यता आप पढ़ रहे हैं तो अगर यह पूछा जाएगा कि वैदिक सभ्यता दो पार्ट में बटा हुआ, एक जो है ऋग्वैदिक है और दूसरा जो है उत्तर वैदिक है। अब यहां क्वेश्चन आ जाए कहां से जो वैदिक सभ्यता है दो भागों में बटा है, बताइए कि एक जो है ऋग्वैदिक काल है और दूसरा जो है उत्तर वैदिक काल है। तो एटा से जो है लोहा की प्राप्ति हो गई और वहां के बाद जो है ऋग्वेद में लोहा नहीं है, उत्तर वैदिक काल में लोहा का प्रचलन कम मात्रा में है लेकिन है। छठी शताब्दी की बात तो है, तो, तो कहानी छोड़ दीजिए उसको, अभी आ रहे हैं बुक पे। तो यहां के बाद एटा के बाद में, तो अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है उसके बाद इस टॉपिक के अंदर घुसिए और फिर देखिए ये घटना चक्र वाकई में रामबाण है, अदरवाइज ये जहरबान से कम नहीं है। सच बता रहा हूं, दिल पे हाथ रख के, ये जहरबान है, पॉइजन से कम नहीं है। और आप वही पॉइजन को उठाकर अपने अंदर डाल रहे हो तो मरना तो तय है। यह घटना चक्र आपको चार साल पांच साल के घटना में ले जाकर छोड़ कर रख देगा, जो भटकते रह जाओगे। कर भी है लेकिन दिल की बात है, इसलिए सबसे पहले टॉपिक को समझो और तब इसको पढ़ो। वक्त लगेगा लेकिन जब होगा तो शानदार होगा, जबरदस्त होगा। एक बार बैठोगे और एक बार में रिजल्ट लेके फुल एंड फाइनल सिलेक्शन लेके घर चले जाओगे। अदरवाइज दो साल तीन साल तो हो चुका है, इसमें बोलने की बात नहीं है और ना अपने ऊपर शर्माने की बात है। इज्जत का तो आपको ख्याल है नहीं, चाहे मैं कुछ भी बोल लूं आपको प्रभाव पड़ने वाला नहीं, आप बदलने वाले अब है नहीं। दो साल तीन साल वो एक आध साल और पापा देखेंगे घीस तीर के, उसके बाद कहेंगे बेटा आ जाओ, कहीं ना कहीं शादी ब्याह हो ही जाएंगे, बच्चे हो ही जाएंगे, गृहस्थी जिंदगी जी-, जीना है, जिंदगी को गुजार देना, जिंदगी को अच्छे तरीके से नहीं बिता पाओगे। इसलिए थोड़ा सा समझो। दूसरा पॉइंट, जो प्रश्न नहीं बनता है उसे बुक में जाकर देखें, ना कि घटना चक्री व्याख्या को देखें। यही हम गलती कर रहे हैं जिंदगी में और हर बार गलती करते हैं। जैसे जो प्रश्न को आप देख रहे हैं वो प्रश्न आपको नहीं समझ में आया तो हम क्या करते हैं कि घटना चक्र में जो व्याख्या दिया हुआ हम उसको देखते हैं, क्यों बेवकूफी कर रहे हैं। घटना चक्र की व्याख्या दिमाग में अगर आ जाएगी, एक आदत पड़ जाएगी शॉर्टकट, आप महासंग्राम को जीतने चले हैं, आपको छोटी मोटी गलियों वाली मारधाड़ वाली नहीं है, गाली गलौज नहीं है, यह महासंग्राम है, यह महाभारत से कम नहीं है। सच बता रहा हूं दिल पे हाथ रख के। इसमें लाखों लोगों का सीना जो है चीरना है, उसमें तो हजारों हैं, इसमें लाखों हैं, और सबको चीर के उसके बाद जाके चेयर पे बैठना है। खेल नहीं है। अगर आप खेल में ले रहे हो तो वाकई में इस दुनिया में और इस इक्कीसवीं सदी में आपसे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है। तो जैसे ही गलत होता है क्वेश्चन तो सीधे जाके उस टॉपिक के जो बुक है उसमें जाके ढूंढो क्या है, उसको पकड़ो, उसके बाद फिर से लौट के घटना चक्र में आओ, उसके बाद पढ़ो, उसके बाद व्याख्या को देखो, तब आपको पता चलेगा कि व्याख्या भी सही दिया हुआ है या नहीं, और व्याख्या कहां से कहां तक के पॉइंट को उठा के दिया गया है। तो इससे क्या होगा, आपको आगे फायदा मेंस में भी मिल जाएगा। तीसरा और अंतिम बात इसका जो है वो देखने का है कि ज्यादा प्रश्न बनाना, एक होता है मन के अंदर कि ज्यादा से ज्यादा प्रश्न बना लीजिए। आजकल जाके देख लीजिए, जो लोग बाबा हैं, जो लोग सीनियर बन गए हैं, जो लोग बड़े-बड़े अपना ब्रांड बना, ज्यादा से ज्यादा प्रश्न बनाइए, ज्यादा से ज्यादा प्रश्न बनाइएगा तो सिलेक्शन होने का ज्यादा चांस है। अरे बेवकूफी कर रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा प्रश्न बनाइएगा, ज्यादा से ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाइएगा और ज्यादा से ज्यादा रिजल्ट रुक जाएगा और जिंदगी झंड बन जाएगी। हो रही है लोगों के साथ में, मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, हो रही है लोगों के साथ में। ज्यादा से ज्यादा प्रश्न बनाना सार्थक तब है जब उस विषय का ज्ञान हो, नहीं तो ये वही होगा कि एक साइड से बनता जाएगा और दूसरी साइड से बिगड़ता जाएगा। अगर ऐसे पढ़ना है तो ऐसा पढ़ाई आपको मुबारक हो। मिलिएगा दो साल तीन साल के बाद। 2020 में तैयारी शुरू भी की है ना, तो 2025 के बाद तो याद कीजिएगा ही। फिर वही इमोशनल बातें हम भी बोल देंगे, क्या करोगे, जिंदगी ऐसी है, किस्मत ऐसी है, ये है वो है, जो भी है। और लास्ट इसका जो पॉइंट है कि आजकल घटना चक्र की बहुत सारी वीडियो की बाढ़ आ गई। आप देखते हो, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूं, बस आपकी जिंदगी को बचा रहा हूं। याद रखना, जब आप वीडियो देखते हो तो आप शॉर्टकट कर रहे हो, और शॉर्टकट अगर कर रहे हो तो फिर आप दरोगा की तैयारी करो। शायद वहां भी शॉर्टकट में नहीं होगा, जैसा समय आ चुका है। एक चपरासी की नौकरी में, क्लर्क की नौकरी में भी वहां भी शॉर्टकट करोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि वहां भी लाखों की संख्या में भीड़ पड़ी हुई है। और इस महासंग्राम में तुम शॉर्टकट करने चले हो, कब गर्दन निकल जाएगी शरीर से पता भी नहीं चलेगा, और लोगों को निकल रही गर्दन। दो साल तीन साल तो हो चुका है, एक आध साल और बचा हुआ है। तो घटना चक्र पढ़ो, समझो, जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके। वीडियो देखने से आपका सार्थक नहीं होगा। वीडियो अगर हम भी बनाते हैं, वीडियो हम खुद की बात करते हैं, तो हमारे वीडियो से हमें डॉलर मिल रहा, हमारे वीडियो से हमें सब्सक्राइबर मिल रहा, आपकी जिंदगी बेहतर नहीं हो रही है, नहीं हो रही है। हमारी वीडियो से आपको एक चीज का फायदा होगा कि आखिर पढ़ा कैसे जाए। जो मैं वीडियो में बताता हूं वो चीज बस दिखाता हूं, उससे ज्यादा मुझे कोई मतलब नहीं है उस वीडियो से।
बाकी आपकी जिंदगी है, जैसे करते हो करो, मुझे क्या है। और आज का जो अंतिम पॉइंट है जो जानना जरूरी है, इसके फायदे क्या हैं, घटना चक्र के फायदे क्या। सबसे पहले प्रश्न किस अध्याय से पूछा जा रहा है, किस टॉपिक से पूछा जा रहा है, वो आपको पता चल जाएगा, सबसे पहली फायदा है। दूसरा है आयोग कैसे सोच रहा है, उसके दिमाग को कैच कर लोगे खटाक से। तीसरा, जिस साल में जो प्रश्न पूछा गया है आखिर वही प्रश्न क्यों पूछा गया, जब क्यों लगेगा तो आपकी जिंदगी जो है पल में बदल जाएगी। ये तीन पॉइंट आपके पास में होना बहुत जरूरी है। अगर शुरू से अंत तक इसकी हर एक एक बात को अपनी जिंदगी में उतार लिए और आज अभी इसी वक्त से घटनाचक्र इसी तरीके से पढ़ना शुरू कर दिए तो यकीन मानो अगली बार प्रीलिम्स आपका क्वालिफाई हो रहा है, जहां कहो मैं लिख के दे देता हूं आपको। अदरवाइज दो साल तीन साल तक नहीं होगा। अगर शॉर्टकट सोचते हो कि हाँ, एक कोई स्टूडेंट आया, आजकल देखते हैं बड़ा चलन है कि मैंने तो सिर्फ घटना चक्र पढ़ के प्रीलिम्स दिया हूं दो हज़ार नौ। हेलो सुनो, अब उसके पीछे जो है लाखों स्टूडेंट दीवाने हो गए हैं। कैसे पढ़े सर, क्या क्या पढ़े सर, क्या किए सर, कैसे किए सर। अरे बेवकूफो, थोड़ा तो दिमाग लगा लो, भगवान के लिए थोड़ा तो बुद्धि लगा लो। वो घटना चक्र पढ़ के पास किया कि नहीं किया ये तो किसी को नहीं पता है, लेकिन जिस स्थिति में और जिस जोन में तुम जाने की कोशिश कर रहे हो, तुम किताब पढ़ के भी नहीं पास कर पाओगे, क्योंकि तुम्हें शॉर्टकट की अब आदत लग चुकी है और यहीं से आपका जो है फॉल डाउन शुरू हो चुका है। अब यह सीधी सी बात है, दुनिया के सामने यह प्रूफ होगा कि आप आईएएस एसडीएम की तैयारी करते हैं, दिल के अंदर जो है आप कलर की जॉब के लिए तरस रहे हैं। कर भी है लेकिन दिल की बात है। अब इतना कहने के बाद सर इतना कौन करता जितना आप प्रोसेस बताए हैं, बात तो सही है, इतना कौन करेगा? ये तो वही करेगा जिसको प्रथम प्रयास में पास करना है, जिसको प्रथम प्रयास में प्रॉपर एसडीएम आईएएस बन के जमाने को दिखाना, वही इतना करेगा। जिसको पांच साल में पास नहीं करना वो जिंदगी में नहीं करेगा। जहां कहो मैं लिख के दे देता हूं दावे के साथ में। उसे पढ़ाई के वक्त पता चलता है मेरा समय इतना बर्बाद उतना कौन करता है। उसे मूवी देखने वक्त नहीं पता चलता है, उसे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड से बात करने वक्त नहीं पता चलता इतना टाइम कहां हुआ, उसे घर में घंटों बात करने से पता नहीं चलता कहां हुआ, उसे दोस्तों के साथ मटर गश्ती करने में उसे नहीं पता चलता समय कहां गया। लेकिन जब पढ़ने बैठेगा तो उसे समझ में आता है समय इतना कौन करेगा। अच्छी बात है, मुबारक हो आपको, आपकी जिंदगी को और आपके अनसक्सेस को, क्योंकि आप तो बुला ही रहे हैं अनसक्सेस को। सक्सेस को आपको बुलाया है कब? कब दिल में चाहे हो, कैसा सपना, कभी सोच के देखना। जिंदगी आपकी है, पास भी आप ही को करना है और इस सफर में अर्जुन भी आप ही को बनना है। मैं तो आपका सारथी हूं जी, सारथी का फर्ज अदा कर रहा हूं।
बस एक बार, एक बार जिंदगी में बस अर्जुन का फर्ज अदा कर दो, फिर देखो कमाल हो जाएगा। दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो हमें जरूर बताइएगा। कौन सी बातें थी जो दिल में आके चुभ गई और लगा यार आज जिंदगी मजा आ गया, आज कुछ सीखने के लिए मिला, कमाल हो गया। और हो सके तो जैसे आपकी जिंदगी आज कमाल हुई, प्लीज इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, जिससे कि किसी और की जिंदगी जो है कमाल हो जाए। थैंक यू, नमस्कार।